जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel SK Jobs Gyan में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं office of the district and session जज बरनाला पंजाब के द्वारा एक एम्प्लॉयमेंट नोटिस जारी किया गया है। तो दोस्तों, इसका जो एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर है वो है five two zero eight oblique E B. तो दोस्तों, ये जो नोटिस है ये 11 नवंबर 2022 को जारी किया गया है, जिसमें आपको पांच पोस्टें जारी की गई हैं क्लर्क की। तो दोस्तों, इससे पहली नोटिफिकेशन में क्लर्क की सात पोस्टें जारी की गई थी और इनको अब रिवाइज्ड करके क्लर्क की पांच पोस्टें जारी की गई हैं। तो दोस्तों, जिन्होंने वो वैकेंसी के लिए अप्लाई किया था उनको दोबारा से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। ये न्यू कैंडिडेट के लिए है, जिन्होंने अभी तक जो सात पोस्टें थी क्लर्क की उसके लिए अप्लाई नहीं किया था, तो उनके लिए दोबारा से मौका जारी किया गया है कि जिन्होंने उस टाइम अप्लाई नहीं किया था तो वो अब इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसकी जो लास्ट डेट है वो तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस दी गई है, जिसे कि इसका फॉर्म जो है आप रजिस्टर्ड पोस्ट के ज़रिए या फिर आप इसे बाय हैंड भी जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसको अप्लाई करने के लिए आपका जो एड्रेस रहेगा वो है the office of the district and session जज बरनाला के लिए आपने इसे रजिस्टर्ड पोस्ट के ज़रिए अप्लाई करना है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशंस की। तो इसमें जो आपका पोस्ट नेम रहेगा वो क्लर्क है और इसमें नंबर ऑफ पोस्ट पाँच दी गई है, जिसमें एससी की तीन पोस्टें हैं, एक्स सर्विसमैन जनरल की एक पोस्ट है और हैंडीकैप्ड के लिए एक पोस्ट जारी की गई है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसकी क्वालिफिकेशन की। तो इसके लिए आपकी जो है ग्रेजुएशन होनी चाहिए, bachelor of arts, bachelor of science, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ ही आपका जो है टेंथ में पंजाबी सब्जेक्ट होना भी इसमें ज़रूरी दिया गया है, तभी आप इसके लिए एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए। तो दोस्तों, इसके साथ ही बात करते हैं इसकी एज लिमिट की। तो इसमें जो आपकी एज लिमिट है वो अठारह से सैंतीस साल तक दी गई है, जो कि काउंट की जाएगी एक एक दो हज़ार बाईस तक। तो दोस्तों, बाकी जो है आप इसकी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर एक बार अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं इसके एप्लीकेशन परफॉर्मे की कि आप इसका जो एप्लीकेशन परफॉर्म है वो कैसे फिल करोगे। तो दोस्तों, ये जो एप्लीकेशन परफॉर्म है ये इनकी नोटिफिकेशन में दिया गया है, तो आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, इसके जो कॉलम है वो आपने अच्छी तरह ध्यान से भरने हैं। तो दोस्तों, इनके कॉलम में सबसे पहले आपने यहाँ पर अपनी एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ लगानी है और उसके बाद आपने नाम लिखना है ब्लॉक लेटर्स में, कैपिटल लेटर्स में। तो दोस्तों, आप इस फॉर्म को पूरा कैपिटल लेटर में भी भर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट है आपका फादर नेम और हस्बैंड नेम। इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, जिसका आपको प्रूफ लगाना पड़ेगा और कैटेगरी आपने लिखनी है, उसका भी आपको साथ में प्रूफ अटैच करना पड़ेगा।
तो दोस्तों इसके बाद आपकी नेशनैलिटी है, इसमें आपने इंडियन लिखना है और इसके बाद आपका कम्युनिकेशन एड्रेस आ जाएगा। तो दोस्तों इसके बाद आपका कॉन्टैक्ट नंबर है, वो आपको मैंडेटरी ज़रूरी दिया गया है, वो आपने यहाँ पर भरना ही है। तो दोस्तों इसके बाद आपका ईमेल एड्रेस है और आपका पंजाबी पास का कॉलम है, तो ये आपने यहाँ पर यस करना है। तो दोस्तों इसके बाद आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन का है, जिसमें आपने ग्रेजुएशन या फिर अगर आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन है तो वो भी आप यहाँ पर भर सकते हो। तो दोस्तों इसमें आपने यहाँ पर सबसे पहले बोर्ड और यूनिवर्सिटी लिखना है, इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग लिखना है, कितने मार्क्स आपने स्कोर किए हैं और टोटल मार्क्स क्या है और इसकी परसेंटेज क्या है। तो दोस्तों इसके बाद आपका एक्सपीरियंस है जुडिशियल डिपार्टमेंट में अगर है तो वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। तो दोस्तों इसके बाद आपका प्लेस है, डेट है और यहाँ पर आपने अपने सिग्नेचर करने हैं। तो दोस्तों ये आपका कंप्लीट परफॉर्म है जो कि आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके रिगार्डिंग अगर आपकी कोई भी क्वारी है तो आप हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर हमसे इसके बारे में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करें और हमारे चैनल Sk Jobs Gyan को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।